Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Allylic rearrangement. ये दूसरी यूनिट का आखिरी topic है आपका। फाइनली आपकी दूसरी यूनिट खत्म हो रही है, Allylic rearrangement. ये मेरी तरफ से ख़त्म हो रही है गुड्डू, याद रखना। ये आप लोगों की तरफ से ख़त्म हो रही है या नहीं हो रही है ये आप लोगों को पता है, ठीक है। मैं तो पढ़ा चुका हूँ सारा सिलेबस, अब आपको ध्यान से देखना है कि आपको क्या समझ में नहीं आ रहा। भाई देखिए, वीडियो देखिए, प्रैक्टिस कीजिए। ऐसा नहीं है कि आपने वीडियो देख ली तो आपको सब आ जाएगा। इस गलत फहमी में मत रहिएगा, इस बात को ध्यान रखिए। इस गलत फहमी में मत रहना कि अगर आप सिर्फ वीडियो देख रहे हो बिस्तर में लेट के आराम से सर में हाथ रख के और सामने मोबाइल या लैपटॉप में, तो नहीं होगा। आपको एक कॉपी पेन लेनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। Allylic rearrangement से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि ये allylic group होते क्या है, ठीक है। ये allylic group होते क्या है, सबसे पहले मैं allylic group के बारे में पढ़ूंगा, बताऊंगा। जब भी, सिंपल सा रूल है, जब भी आपका मिथाइलिन ब्रिज, ये होता है मिथाइलिन ब्रिज, ठीक है, और विनाइल ग्रुप सी एच टू, ये होता है विनाइल ग्रुप। जब भी ये दोनों फ्यूज हो जाएंगे तो उसको हम बोलेंगे allylic group, ठीक है। जब भी ये दोनों फ्यूज हो जाएंगे, कैसे हो जाएंगे भाई, C H two double bond C H single bond C H two और ये आर, ये वाला जो ग्रुप है आपका, ये वाला इतना, ये आपका है Allylic group, ठीक है। डबल बॉन्ड के बगल वाले, डबल बॉन्ड के बगल में जो कार्बन होता है, जिसको हम अल्फा हाइड्रोजन भी, अल्फा कार्बन भी कहते हैं, इसको हम Allylic, Allylic कार्बन भी कहते हैं, Allylic कार्बन भी कहते हैं, ठीक है। क्या ये बात सबको समझ में आई? बहुत बेहतरीन, ठीक है। अब इसका rearrangement कैसे होता है भाई, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल। ये इस यूनिट, ये पूरा जो सेकंड यूनिट है, इसकी सबसे छोटी सी वीडियो होगी, सबसे छोटी सी, कुछ नहीं है इसमें, कुछ भी नहीं है। क्या होगा देखिए, ध्यान से समझिएगा, इसमें क्या होगा आपका, इसको आप ओपन कर लीजिए सबसे पहले, मैं और अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसको आप ओपन कर लीजिए, कैसे ओपन होगा, कार्बन, दो हाइड्रोजन है, एच और H, double bond double bond, C H C H, single bond C H two, C H two, single bond R. ये कुछ भी हो सकता है भाई, यहाँ पर आप लगा दो C H two, C H two, C H three, ऐसे लगा दो, ये पूरा आर में काउंट होगा, ठीक है, इसलिए मैं इसको लिख देता हूँ आर, ठीक है। अब इसका हम rearrangement पढ़ रहे हैं, बहुत ही आसान है rearrangement. कैसे होगा देखिए, ये कोई कंपाउंड है आपका, ये क्या है, Allylic group है, पूरा Allylic कोई कंपाउंड है। अगर आप इस बॉन्ड को ब्रेक कर दें, अगर जैसे ही मैं अगर इस बॉन्ड को ब्रेक कर दूंगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसको यहाँ लगा देता हूँ, यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, ये तो कोई भी बता देगा ना, कार्बोकैटायन, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, उसको ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, देखते ही बता देना चाहिए, चार्ज सिंगल डबल, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, रेजोनेंस डेवलप हो जाएगा, ठीक है, रेजोनेंस डेवलप हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, H C ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, चार्ज यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। यहाँ पर चार्ज आ गया आपका, सिंगल बॉन्ड सी एच और डबल बॉन्ड सी एच टू, ठीक है। ये दो जो, ये जो दो कंपाउंड बने हैं यही है आपका Allylic rearrangement की कैसे Allylic rearrangement होती है, यही इसका बहुत ही अच्छा एक वो है। ऐसे होती है, क्या होता है, कंपाउंड जाता है, एक चार्ज, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और फिर क्या होता है, रेजोनेंस डेवलप हो जाता है। एक एग्जांपल से समझते हैं, एक एग्जांपल से समझते हैं। देखो सिंपल सा एग्जांपल है, जैसे मान लो कोई भी कंपाउंड है, जैसे हम मतलब मिथाइल, ये क्या बोलते हैं इसको, Allylic कंपाउंड ही लेंगे हम, ठीक है। Allylic कंपाउंड लेंगे तभी तो हमको समझ में आएगा। तो Allylic कंपाउंड क्या था, सी एच टू, यही था, double bond C H, single bond C H C L और सिंगल बॉन्ड सी एच थ्री मान लेते हैं। ये कोई कंपाउंड है, इसका नाम क्या है आपका, सिंपल सा नाम है, रख दो नाम one two three four, three chloro, three chloro meth eth prop but, but one पे इन, वन इन, याद है ना आईयूपीएसी पढ़ाई है पूरी, ठीक है। थ्री क्लोरो वन ब्यूट इन या थ्री क्लोरो ब्यूट वन इन, ठीक है, ये नाम है इसका। अब इसके साथ क्या हो रहा है, हम इसको, इसकी रिएक्शन, हम इसको हम हीट कर रहे हैं, सिंपल सा ऐसे समझ लो। इसको जैसे ही हम हीट करेंगे तो क्या होगा, ये वाला मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इधर नेगेटिव आ जाएगा, इधर पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है, ये अलग हो जाएगा, माइनस सी एल कर देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा आपका सी एच, ठीक है, डबल बॉन्ड सी एच और सी कार्बोकैटाइन एच एच, यहाँ पर कर देता हूँ कार्बोकैटाइन, यहाँ पर एच कर देता हूँ, यहाँ पर सी एच थ्री कर देता हूँ, ये वाला सी एच थ्री आएगा ना इधर पे, यहाँ पर कार्बोकैटाइन आ गया। इसको मैं रेड से दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। इधर मैं इसको, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, इधर भी ये पॉजिटिव है, ठीक है। यहाँ पर क्या आ जाए, चार्ज सिंगल डबल, तो रेजोनेंस डेवलप हो जाएगा। रेजोनेंस कैसे डेवलप होगा, ऐसे डेवलप होगा, देखिए ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा, C H H plus single bond C H double bond C H H single bond C H three, ठीक है। इस चार्ज को मैं रेड से कर देता हूँ। अब इसमें कोई भी कंपाउंड को ऐड करो, मान लो क्लोरीन को ही हम ऐड कर दें दोबारा से, तो क्लोरीन क्या होगा, यहाँ पर कहाँ पर ऐड होगा, इस वाले में ऐड होगा आपका। क्लोरीन कहाँ पर ऐड होगा, एक सेकेंड भाई, ये हाइड्रोजन कैसे आया गुड्डू यहाँ पर, ये तो आ ही नहीं सकता ना भाई, one two three four five नहीं हो जाएगा फिर, ऐसी रिएक्शन होगी। एक ही हाइड्रोजन तो है, सही तो बनाया है, ठीक है।
अब क्या होगा, ये वाला जो है कंपाउंड, इसमें अगर मैं Cl डाल दूं और इसमें भी Cl का अटैक कर दूं, Cl और Cl, तो क्या हो जाएगा, Cl नेगेटिव है तो पॉजिटिव के पास जाएगा, ठीक है, और वही कंपाउंड हमको मिल जाएगा H C H double bond C H single bond C C L H single bond C H three, ठीक है। यहाँ पर H कर दीजिए, यहाँ पर Cl कर दीजिए, एक ही बात है, इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये देखो सेम कंपाउंड जो हमने लिया था स्टार्टिंग में वही कंपाउंड मिल गया हमको। This is the beauty of allylic rearrangement. और उसके साथ में हमको एक और कंपाउंड मिल गया H C H C L H, अब इसका नाम क्या होगा नीचे कमेंट करिए, ठीक है। तो ये हमको दो कंपाउंड मिल गए हैं। यही Allylic rearrangement की ब्यूटी है कि आपको जो है, जो आप कंपाउंड ले रहे हैं वो तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ में एक एडिशनल कंपाउंड भी मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, रेजोनेंस डेवलप हो रहा है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो और ये इसी के साथ हमारी पूरी सेकंड यूनिट खत्म होती है। आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपने, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.